नमस्कार मैं हो ससी आये जरगां की टॉप 25 पर्मोख खबर जानते हैं 20 माई को होगा कुरोना का पीक रिशर्च रिपोर्ट कुरोना वायरस महामारी पुरदेश में तबाई मचाय हुए है संक्रमर के ममले रोज नए रिकोर्ड बना रहे हैं इस बीच SBI रिशर्च की एक नए रिपोर्ट सामने आई है इसमें कहा गया है कि कुरोना पीक अभी देश में आना बाकी है रिपोर्ट में कहा गया है कि कुरोना की दूसरी लाहर 20 माई तक देश में एक बार फिर अपने चरंप होगी रिशर्च में बीट वर्ष 2022 के लिए जीडीपी की ब्रीधी दर का अनुमान घटा कर 10.4 कर दिया गया है मौसम विभाग के अनुसार राजधानी राची सहीत आसपास के इलाकों में मौसम का मिजाज बदल गया है अगामी 6 मई तक आसमान में बादल रहेंगे 12 के असर पर करार है मौसम विभाग की मानने तो अधिकतम तापमान 25-37 डिग्री से असर तक रहेगा वही निवकतम तापमान 24-25 डिग्री से असर तक रहने के असर है देस में सरवधिक संक्रमीत पाँच राजियों में सामिल है ज्यारखन्द ज्यारखन में क्रोना जाच की गती वह अकंटेनमेंट जोन में सक्ति बढ़ाने की जरूरी है संक्रमीत मरीजों के संपर्क में आने वाले लोग की भी समाई पर जाच अवस्यक है क्रोना संक्रमन में जरकन की सिती का अंदाजा इससे लगा सकते हैं कि या उन पाँच राज्यों में भी समील है जहां कुरोना का संक्रमन अधिखा है 31 मई तक मई तथा जून का आनाज पहुंचा दिया जाएगा रमेशवर उराओ परदेश कॉंग्रेस अध्यक सहराज के बीद तथा खादा पुर्तिन मंत्री रामेशोर राव ने कहा है कि 31 मही तक सवी राशनकार धारियों तक मही तथा जून महीने का नाज पहुंचा दिया जाएगा उरान सुक्रवार को राची इस्थित पाटी मुखेला में परदेश कॉंग्रेस राअट यम निग्रानी समयिती इस्थित कंट्रोल रूम का जाजा लेने के बाद पत्रकारों से बाचित कर रहे थे बधादे मौके पर किरिशी मंत्री बादल पत्रलेग कॉल्ट्रोन रोम के संजोजक परधीप उपस्थित्ते रेमडे सिवीर काला बजारी मामले की जांच CID ने की शुरू कोरोना के रेमडे सीवित इंजेक्शन के कला बजारी मामले की जाँच अपराद अनुसंधान विभाग CID ने सुरू कर दी है इस मामले में कोतवाली थाना में केस दर्ज की गई थी अब इस केस की जाँच CID करेगी CID ADG अनिल पल्टक के आदेश पर CID ने केस को टेक ओवर किया है तीन से सुरू होगी सरकारी स्कूलों के बच्चों के ऑनलाइन पढ़ाई सरकारी स्कूलों के सेक्शनिक सतर 2021 पढ़ाई माई से सुरू की जाएगी इस समद में जारकन सेक्शनिक अनुसंधान यहां प्रसिक्षन परसत के निदेशक टाक्टर सेले स्कूलों करने को लेकर जिला सिक्चा पढ़ाई दिकारी को आदेश जारी किया है जारी आदेश में कहा है कि सेक्शनिक सतर 2021 में डीजी साथ 2.0 के तहट विद्याथियों के सुराएंगिन विकास के लिए निधारित पाठे चर्चा के अनुरूप जैसी आठी 3 मई से वाटसेप समू हो यह डिजिटल एप के माध्यम से डिजिटल सेक्शनिक समगरी उपलब्द कराई जाएगी क्रितिम ऑक्सिजन किया पूर्ति के लिए 30 HNFC मशीन राज सरकार को पलब्द कुरोना महामारी में संक्रमित लोगों को इलाज में क्रितिम ऑक्सिजन किया पूर्ति हाई फलो अक्सिजन थेरेपी मसीन से राची के रिम्स और हजारी बाग मेटकल कॉलेज में हो रही है तिर्वेनी सैनिक माइनिंग प्राइवेट लिमिटेट की ओर से 30 HNFC मसीन राज सरकार को प्लब्त कराए गई है हाई फलो नेजल कैनूला आधुनीक चिकित्सा उपकरन कुरोना से ग्रसित मरीजों को सुरक्षा एमजिवन रक्षक परनाली के लिए उप्योग हो रहा है नीजी अस्पतालों में अब सतर परतिसद बेट कुरोना मरीजों के लिए पतादे पुरो में पचास परतिस बेट ही कुरोना मरीजों के लिए रक्षित करने को कहा है इसे लेकर उन्होंने सबी उपायूक्तोवा सिविल सरजनों के निर्देश दिये है दो माई को चलेगी स्रमिक एस्पेसल ट्रेन रेलवे ने स्रमिको की भीड को कम करने और अहमादाबाद से स्रमिक को जारखन पहुचाने के लिए एक सूपर फास्ट एस्पेसल ट्रेन चलाई है ये ट्रेन आहमादाबाद से चलकर राची होते हुए धनबाद तक जाएगी ये ट्रेन वन वे होगी यानि आहमादाबाद से धनबाद तक जाएगी बतादे धनबाद से वापसी आहमादाबाद नहीं जाएगी ये ट्रेन संक्या 09419 आमादाबाद धनवाद पूरी तरह से अरक्षी ट्रेन होगी ये सुपर फास्ट ये स्पेशल ट्रेन दो महिर अभिवार को आमादाबाद से चलेगी बता दे ये ट्रेन सिर्फ एक ट्रीप चलेगी इस ट्रेन में SLR के दो कोच, समाने स्ट्रेनी के तीन कोच, द्वितियस रेनी सिलीपर के 17 कोच, यानि कूल 22 कोच होंगे ज्यारखन में 69169 केस मिले हैं, ज्यारखन में 120 मरीज की मौत हुई है जारखन में कूल मौत की संख्या 2660 है वहीं कूल एक्टिव केस की संख्या 57716 है भारत में 4,1911,9 केस मिले हैं भारत में कूल मौत की संख्या 2,11,835 है वहीं भारत में कूल एक्टिव केस की संख्या 32,63,966 है भारत में 2,991,951 मरीज स्वास्थ हुए है वहीं जार्खन में 4,002 मरीज स्वास्थ हुए है जार्खन में 696 नए केस मिले हैं जो बोकारों से 211, 444, देवघर 206, धनबाद 122, दुमका 29, पूर्वी सिमू 1,003 गड़गा 113, गिरीडी 152, गोड़डा 132, गुमला 220, हजारी बैग 629, जामतड़ा 108 खोटी 171, कोड़ार्मा 181, लातेयार 172, लोहर्दागा 121, पाकुड 22, पलामो 116, रामगर 28 राची 1297, साहिवगंज 22, सराइक 142, सिम्डेगा 125, पच्छमी सिमू से 274, मरीज मिले हैं बतादे जारखन में 120 मरीज की मौथ हुई है, जो राची से 45, धनबाद 13, पूर्वी सिमू 12, बोकारो 8, देवघर वालोहर्दागा से 6, 6 खोटी में 5, लाते हार, चार, पलामो, रामगर 28 में 33, चात्रा, पच्छमी सिम्भू, गुमला वा, कोडारवा में 22, तथा दुमका, गडवा, गिलीडी, गोड़ा में 1-1 मरीज की मौथ हुई है जारखन में 4 हेर, दो मरीज स्वास्थ हुए है, जो वकारो से 108, चात्रा 42, देवघर 203, धरवाद 16, दुमका 157, पूर्वी सिमू 969, गडवा 99, गिलीडी 84, गोड़ा 83, गुमला 109, सजारीबा 401, जामतवा 65, खोटी 199, कोडारमा 432, लाते हार पांग, लोहर्दागा 80, पा 70, से 208, मरीज स्वास्थ हुए है, एन आई ए ने अनल सहीत 34, नक्सलियों पर दाखिल की 4 सीट, लाते हार के चंदवा थाना 36, लुकाईया मोर पर 22, नॉमबर 2019 की राद, पूलिस गस्ति पर हमला कर, एक एसाई वग्री रगशा वायनी के तीन जवानों के हत्या के बाद, ह जार्खन के निवासी बताये जा रहे हैं, 18 पलस के लिए आज से भैक्सिन नहीं, जार्खन में 18-44 बरस के आयू के नागरीकों का कुरोना टिका करन सनिवार से सुरू नहीं होगा, इस आयू वर्क के लोग खाजकर यूवा टिका लेने के लिए त्यार हैं, बड़ी संख्य हैं, विकास आयूक्त स्वास्त विभाग के अपर मुक्त स्चिव अरून कुमार सिंग के अनुसार, कम्पनियों मई माह में बैक्सिन उपलब्द करानी की बात कर रही हैं, लेकिन कोई निश्ची समय नहीं बता पा रही हैं, जामा खोई के खिलाब परसासन सक्त, राची ज द्वारा किये जा रहे, कारेओं के जनकारी लेते हुए आवसक दिशान निर्देश दिये, इस दोरान डी सी ने कहा कि राची वास्यों को किसी परकार क्यों स्विधा नहीं होनी चाहिए, उन्होंने कहा कि सभी प्रतिन्यूक दंडा अधिकारी अपने अपने सिफ्ट के द पूरों में एक हैर अतिरिक्त पूलिस बहल तैना थे, अब इसे बढ़ा कर दो हैर कर दिया गया है, बता दे स्विध्र कुमार जहां के निर्देश पर, राइधानी राची के 100 से अधिक चगों पर अतिरिक्त पूलिस पल की प्रतिन्यूक्ति की गई है, स्विध्र ने पर सुक्रवार को यातरी बस वर ट्रक के बिच विशन टकर हो गई, बता देश दुरगाटना में दो यातरी की मोत अस्थल पर ही हो गई, वहीं एक दरजन के करीब यातरी घायल हो गई है, यातरी बस छतरपूर से मेधनी नगर जा रही थी, ट्रक से हुई सीधी टकर में बस के केवीन में बैठे अधिकान से यातरी घायल हुए है, होम गार जवानों को आक्सीजन सिलेंडर मैनेजमेंट की दी गई ट्रेनिंग, राची सदर अस्पताल में बनाए गए कोविड हेल्थ सेंटर में मेडिकल सुविधावों को बेहतर करने के लिए जीला परसासन की लगतार परियास्त किया जा रहा है, परतिन्यूक चिकित्सकों की टीम, दंडा अधिकारी और स्वास्त कर्मी अपने कारियों का निश्पादन कर रहे हैं, अक्सीजन की परियाप सप्लाई के लिए मैनी फोल्ड सिस्टम के सफलता पूर्वक संचालन के बाद, अब होम गा सिना की कुरोना रिपोर्ट निगेटिव आई है, वह पोई तरह स्वास्थ होगा हैं, और घर लवट आए हैं, कुछ दिन पूर्व उनकी रिपोर्ट पोईटिव आई थी, और उन्हें इलाज के लिए मेडिका अस्पताल में भरति कराया गया था ज्यारखन में अगले 15 दिनों तक नहीं होगी रईष्टरी, ज्यारखन में अगले 15 दिनों तक किसी भी तरह के निवंधन का कारे पूरी तरह से बाधित रहेगा, कुरोना के बढ़ते संक्रमन को देखते वे ज्यारखन दस्तावेज 29 संग ने 15 मैं तक कारे नहीं करने का न ही करेंगे, भाजबा के परदेश अध्यक्स सांस दीपक परकास ने हेमन सरकार के कारे कलापों को कटखरे में खड़ा करते हुए जोरदार हामला बोला है, उन्होंने हेमन सरकार के कारे सहली पर सवाल खड़े करते हुए सुक्रवार को कहा कि या सरकार इस आपदा में पू और नवाद